आज हम बनाने वाले हैं पैटी जिंगर बर्कर तो हमें जिंच अशिया की ज़रूरत होगी सबसे पहले हमें चिकन चाहिए होगा पॉनलेस आदा किलो क्यूप्स में कटा हुआ बन चाहिए होगे चार अदद चार अदद हमें अंडे चाहिए होगे दो हम कीमा कटते हुए डालेंगे और दो हम बाद में इस्वाल करेंगे एक चमश हमें लेसन पिसावा चाहिए होगा एक अदद प्यास चाहिए होगा आदा कप हमें गाजर चाहिए होगी दो तीन हरी मिर्चें कटी हुई चाहिए होगी थोड़ा सा हरा धनिया चाहिए होगा रस दो अदद चाहिए होगे चूरा किये हुए और आदा कब हमें पंदकोबी का चाहिए होगा मसाला जात में हमें सुरख मेरच चाहिए होगी एक चमच पिसा हुआ धनिया साबत एक चमच एक चमच हमें नमक चाहिए होगा तकरीबान एक चमच हमें काली मेरच और थोड़ा सा हमें गरम मसाला चाहिए होगा ओयल चाहिए होगा फ्राइन के लिए मायोनिस चाहिए होगी और कैच्छिप चाहिए होगी मैदा चाहिए होगा तकरिबान हमें आदा खिलो एक खुले बाउल में हम इसे डाल लेंगे दो अंडे हमने बचाए थे लेकिन हमें तीन अंडों की जरूरत होगी एक और मैंने डाल दिया है चौपर में डालते हैं सारी चीज़े सबसे पहले हम चिकन डालेंगे लेसन और प्यास डाल देंगे गाजने डाल देंगे आदा कप रस का चूरा डालेंगे दो अदर रस लिये थे हमने उसका चूरा बनाया था बन को भी आदा कप जो हमें ली थी वो डाल देंगे हरी मिर्चे हैं और थोड़ा सा धनिया जो लिया था वो भी डाल देंगे जो मसाले हमने लिये थे वो सारे इसमें डाल देंगे दो अदद अंडे हम इसके अंदर डाल देंगे अब हम इसको अच्छी तरह से चौप करेंगे तो यह चाप हो चुका है यह देखें ऐसी शेप होनी चाहिए इसकी यह हमने बाउल में निकाल लिया है थोड़ी दर के लिए हम इसको फ्रिज में रखेंगे फिर हम इसके पैटिस बनाएंगे अब यह हमने निकाल लिया फ्रिज में से हातों भी थोड़ा सा पानी लगाएंगे और पैटिस बनाएंगे थोड़ी सी बड़ी पैटिस हम रखेंगे इसके साइज में यह देखें इसी तरह हमने बाकी भी त्यार कर लेनी हैं तो यह हमने रड़ी कर ली है अब हम इसको दसमेंट के लिए फ्रीजर में रखेंगे अब हम अंडे लेंगे तीन अदत छे चमच हम तकरिबां दूद के लेंगे आदी चमच हम काली मिरच लेंगे आदी चमच नमक लेंगे आदी चमच हम सफेद मिरच लेंगे और आदी चमच हम लेसन पॉर्डर का लेंगे यह टी स्पून का मैं बता रही हूं आदी आदी टी स्पून याने के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो ये मिक्स हो चुका है अब हम फ्रीजर में से निकालेंगे पैटिस को पहले मैदे में डालेंगे फिर अंडे में फिर मैदे में तो मैदे में डालते हैं इसको अच्छी तरह से इसको मैदे से हम कवर करेंगे अब अंडे में डिप करेंगे हम फिर से हम मैदे में डिप करेंगे यह मैंने थोड़े डिफरेंट रेसीपी बनाई है इन्शाला आपको बसांद आएगी अच्छी तरह से कवर करें इसको यह देखें इसी तरह हम सारे राड़ी कर लेंगे यह हमने राड़ी कर लिए हैं देखें थोड़ी जिंगर की इस पे शकल आ रही है अब हम इसको फ्राइ करेंगे फ्लेम मेडियम ही रखनी है एक तरफ से बोलन हो जाए तो दूसरी तरफ कर लें तो यह राड़ी हो चुकी है हम निकालते हैं से इसी तरह हम सारे राड़ी कर लेंगे तो यह हमने राड़ी कर लिए हैं अब हम बन लेंगे मायो लगाएंगे सबसे पहले हम पैटी रखेंगे उपर देखें कितनी अच्छी शकल आई है माशाला से बन गो भी उपर डालेंगे टमाटर लगाएंगे उपर कैचप लगाएंगे अब फिर से उपर वाले हिसे पे हम मायो लगाएंगे उपर राके हलका सा पैंच कर देंगे तो इसी तरह हम रेडी कर लेंगे यह देखें तो यह हम रेडी कर लेंगे हैं अगर आपको मेरी रेसिपी कर दाती है तो आपको मेरी रेसिपी को जुरूर लाइक की जिए और शेयर भी की को थेंक्यू अलाव देस झालिए सब्सक्षाओ झालिए झालिए बाढ़ पर्म्ण झालिए झालिए कर दो दो आधको जए झालिए झाल